दोस्तों स्वागत है सभी का Exams with MS YouTube channel पर। आज की इस वीडियो में देखने वाले हैं annual examination class 11th English का ये मॉडल पेपर। आपके कॉलेज में भी इससे मिलता जुलता पेपर आ सकता है। इसके सभी प्रश्न इंपॉर्टेंट हैं तो इनको सॉल्व ज़रूर करना है आपको। तीन घंटे आपको मिलेंगे, हंड्रेड नंबर का ये पेपर होगा, पूरा नब्बे लिखा है लेकिन सौ नंबर का इंग्लिश का पेपर होता है। ये पेपर मुझे प्राप्त हुआ है पंकज बरेली डिस्ट्रिक्ट से हैं, तो उत्तर प्रदेश बोर्ड वालों के लिए, यूपी बोर्ड वालों के लिए तो काम करेगा ही करेगा। इसके अलावा अगर आप Haryana board, MP board, Uttarakhand board, इसके अलावा राजस्थान बोर्ड और झारखंड बोर्ड, इन बोर्ड से भी हैं, किसी अदर स्टेट बोर्ड से हैं तो वहाँ पर भी काम करेगा। सेक्शन ए रीडिंग पूछा गया है, सारे प्रश्न इंपॉर्टेंट है। इसी पैटर्न से मिलता जुलता आपका अदर बोर्ड का पेपर हो सकता है। यूपी बोर्ड का ये पेपर है, पंकज बरेली से उन्होंने भेजा है पेपर, ये बनेगा आज। तो read the following passage carefully and answer the question given below. कुछ नहीं करना है, इस पैसेज को ध्यानपूर्वक पढ़ लेना है। Life is not a bed of roses, जो जीवन है वो कोई गुलाब का कोई बिस्तर नहीं है, गुलाब के फूलों का कोई बिस्तर नहीं है, but a bed of thorns, बल्कि ये कांटों का जो बिस्तर है, ये कांटों का एक तरह से कह सकते हैं ये कांटों से भरा हुआ जीवन है। ये कोई गुलाब जैसा बिस्तर नहीं है, ये कांटों से भरा हुआ एक बिस्तर है। It is full of dangers and difficulties, ये पूर्ण रूप से खतरों से और कठिनाइयों से भरा हुआ है। They have to overcome, they have to be overcome if we are to succeed in life. अगर हमें जीवन में सफल होना है तो हमें इन सभी कठिनाइयों का सामना करना पड़ेगा, इन कठिनाइयों को झेलना पड़ेगा, इनका सामना करना पड़ेगा। In the race of life we should not be afraid of the risk which is but natural. जो जीवन का जो रिस्क है उसका हमें सामना करना चाहिए, उससे डरना घबराना नहीं चाहिए, बल्कि ये जो रिस्क है जो कि नेचुरल प्राकृतिक एक तरह से खतरा है उसका सामना करना चाहिए अगर हमें अपने जीवन में सक्सेस होना है। Success in any work in life goes to those person who welcome risk. और सफलता उसी व्यक्ति के खाते में जाती है, उसी व्यक्ति को सफलता प्राप्त होती है जो कि इस खतरे का स्वागत करता है, इन सभी कठिनाइयों का स्वागत करता है। Science would not, science would not have made such wonderful achievements if our scientists had not risked their lives and comforts. अगर हमारे वैज्ञानिकों ने अपना आराम, अपने, अपनी नींद, इन सभी आ, को ना त्यागा होता तो हम इतने अच्छे अचीवमेंट्स जो आजकल सारे आविष्कार हैं विज्ञान के उनको ना प्राप्त कर पाते, अगर हम अपना आराम ना त्यागते और खतरा मोल ना लेते। कई वैज्ञानिक हैं जिन्होंने कई रासायनिक पदार्थों की खोज की और उनकी डेथ भी हो गई, वो अपने जीवन से उनको हाथ धोना पड़ा विभिन्न प्रयोगों के दौरान, प्रयोगों के एक्सपेरिमेंट्स के दौरान उन्होंने अपने जीवन से भी हाथ खोया, लेकिन वो डरे नहीं, वो अपनी रिसर्च में लगे रहे। तो ये कहने का यहाँ पर तात्पर्य लिया गया है।
The most difficult a work is the harder should be our efforts to perform it. जितना कार्य कठिन होगा उतने ही हमें प्रयत्न करने पड़ेंगे। Life is not smooth sailing, जो जीवन है वो कोई अत्यंत सरल कार्य नहीं है। Pretty difficulties, petty difficulties frighten a weaker heart who is not prepare to take risk. छोटी सी भी कठिनाई, छोटी सी भी कठिनाई किसी कमज़ोर दिल वाले व्यक्ति को जो कि रिस्क लेने के लिए, जो कि कठिनाई का सामना क-, करने के लिए तैयार नहीं है, उसको डरा सकती है या डरा देती है। इसके बाद है but brave hearts achieve fame and honour because they enjoy taking risk. जबकि जो, जो विशाल दिल वाले हैं, जो हिम्मत वाले हैं, वो, अ, अपना सम्मान प्राप्त करते हैं क्योंकि वो आनंद प्राप्त करते हैं रिस्क को लेने में, कठिनाइयों का सामना करने में, उन्हें चुनौतीपूर्ण कठिनाइयों का सामना करने में उनको आनंद आता है। In short risk brings success and work miracles. In short अगर संक्षेप में हम कहें तो जो कठिनाइयाँ हैं, जो रिस्क अगर हम अपनी लाइफ में लेंगे तो सक्सेस होगा और जो कार्य होगा वो भी दोस्तों चमत्कारी, अ, चमत्कार पूर्वक होगा। ठीक है, वर्क मिरेकल्स, जो कार्य होता है वो जादू करता है, आप इस तरह से इसको समझ सकते हैं। तो how is man's life, भाई ये पूरा पैराग्राफ समझ लिया, यहीं से क्वेश्चन आपको मिल जाएंगे इनके उत्तर। How is man's life, व्यक्ति का जीवन कैसा है। What should we do to, uh, we do to succeed in life, हमें सफल होने के लिए क्या करना है। Who are frightened by pet, pet, uh, petty difficulties, यहाँ पे साफ साफ दिया हुआ है कि petty difficulties frighten a weaker heart who is not prepared to take risk. तो यहीं पर आप छांट लोगे, सारे उत्तर यहाँ पर आपको मिल जाएंगे। इसके बाद यहाँ पे देखो पांचवा what do brave hearts achieve, और जो प्रबल दिल वाले होते हैं, जो मजबूत दिल वाले होते हैं, तो यहाँ पे देखो ये वाला आंसर मिल जाएगा, brave hearts achieve fame and honour because they enjoy taking risks. तो यहाँ पर ये उत्तर मिल गया। फिर ये क्वेश्चन को दो ए और बी में काट के लिखा हुआ है, तो which word in the passage is the opposite of artificial, तो नेचुरल आर्टिफिशियल का होगा। और which word in the passage means fear, तो फ्राइटन आप कह सकते हैं, फ्राइटन यानी डरा देती है, ये फेयर का एक सिनोनिम यहाँ पर लिया गया है। इसके अलावा और देख लेना ध्यान से कि, अ, फेयर का सिनोनिम और क्या हो सकता है। इसके बाद सेक्शन बी राइटिंग का देख लो। सेक्शन बी में राइटिंग में क्या करना है, मह-, अ, यहाँ पर कलर चेंज कर लेते हैं। राइटिंग में करना है write a article of any one of the following topics in about hundred to one fifty words. 100 से 150 शब्दों में एक आर्टिकल लिखना है। इंपॉर्टेंस ऑफ गेम्स, खेलों का महत्व, main aim of life, my aim of life, मेरा जीवन का उद्देश्य, और फिर क्या है, और है डाउरी ए सोशल एविल, दहेज एक सामाजिक बुराई। तो किसी एक टॉपिक पर आपको आर्टिकल लिखना आना चाहिए, 100 से 150 शब्द, यानी कि 1 से 1.5 पेज आपको भर के लिखना है।
चलते हैं नेक्स्ट पेज पे और देखते हैं कि कौन से प्रश्न पूछे गए हैं। राइटिंग के ही सेक्शन में प्रश्न नंबर तीन है, write a letter to the district magistrate about the nuisance caused by the use of loud speakers during the examination day. आपके पेपर चल रहे हैं, एग्जाम चल रहे हैं और आस पड़ोस में कोई लाउड स्पीकर पे गाने सुन रहा है या कोई कार्यक्रम चल रहा है जिससे आपको डिस्टर्ब हो रहा है, तो आपको डीएम डिस्ट्रिक्ट मजिस्ट्रेट यानी जिला अधिकारी को एक पत्र लिखकर इसकी शिकायत करना है। अगर ये प्रार्थना पत्र आप नहीं लिख सकते तो यहाँ पर एक विकल्प है, write a letter to your friend inviting him to attend the annual function of your college. अपने दोस्त को बुला लो अपने कॉलेज में, जो वार्षिक समारोह है उसमें शामिल होने के लिए आपको इनविटेशन लिखना है। सेक्शन सी ग्रामर देख लो, grammar choose the correct option to the answer the following question. यहाँ पर करेक्ट आंसर आपको सेलेक्ट करके लिखना है। तो ये प्रश्न आपको खुद सॉल्व करना है। ये सारे सिनोनिम्स आप देख लेना, इसको मैंने अभी सॉल्व नहीं किया है तो एक बार आप देख लेना। ये सारे प्रश्न यहाँ पर पूछे गए हैं। Change into indirect speech, indirect में क्या पूछा गया, my mother said man is mortal. ठीक है, मेरी माँ ने कहा कि मनुष्य मर जा, मनुष्य जो है वो नश्वर है, ना नष्ट हो जाता है यानी मर जाता है। Ritu said to me let us play chess. ठीक है, तो इसको इनडायरेक्ट में बदलना है। इसके बाद combine any one of the following as directed, तो इसको बदलना है सिंपल सेंटेंस में। और the train was running it speed its speed was slow, इसको सिंपल सेंटेंस में बदलना है। नेक्स्ट पेज पर चलते हैं। अगला देखो यहाँ पर है कि यहाँ पर पैसिव वॉइस में इसको बदलना है। I do I do not know you, इसको पैसिव में बदलना है। इसके बाद Mumbai is the best sea port in India, इसको पॉजिटिव डिग्री में बदलना है। इसके बाद है correct any any one of the following sentences, किसी एक को शुद्ध करना है। I you and he have come, he is ill since Monday, तो इसको आपको करेक्ट करना है। दोनों सेंटेंसेस, uh, किसी एक सेंटेंस को इसमें से आपको करेक्ट करना है, शुद्ध करना है। इसके बाद यहाँ पर शब्द युग्म दिए हुए हैं, use any one of the following pairs to make the difference. अब देखो अल्टर और अल्टर लिखा हुआ है, तो इनमें एक एक वाक्य द्वारा इन दोनों शब्दों के अर्थ अलग अलग हैं, तो इन दोनों शब्दों की मीनिंग, इन दोनों वर्ड्स की मीनिंग अलग अलग आपको स्पष्ट करनी है एक एक सेंटेंस के द्वारा। बर्थ और बर्थ, तो रेलवे वाली बर्थ होती है और ये बर्थ जन्म वाला होता है, तो एक एक सेंटेंस बना दो, अलग अलग इसका डिफरेंस पता चल जाएगा। Translate into following passage into English, ठीक है, translate the following passage into English, English में करना। आशा के बिना जीवन असंभव है, यदि आशा ना हो तो मनुष्य का जीवन बड़ा बोझिल और दुखमय हो जाता है। बड़ा सिंपल सा ये पैराग्राफ है, हिंदी में दिया हुआ है, इसको इंग्लिश में ट्रांसलेट करना है। टोटल छः नंबर का ये पैराग्राफ है, इसको स्क्रीनशॉट लेके प्रैक्टिस कर लेना। इसके बाद सेक्शन डी लिटरेचर है, answer the following question in about forty words.
Answer the following question in 40 word. तीन, तीन नंबर के प्रश्न है। What is the, what is our ethical obligation to the earth, नहीं आता तो how did the blacksmith Quentin, uh, Quentin Matsys, Matsys impress the painter and achieve his goal. कोई एक कर दो, चाहे ये वाला चाहे फिर ये वाला प्रश्न करो। इसके बाद है we are not afraid to die, who speaks these words and when. इसके बाद why were Egypt's ancient, ancient, uh, क्या लिखा हुआ है, pharaohs, pharaohs, pharaohs buried along with, ठीक है। इसके बाद है क्वेश्चन नंबर 8, answer any one of the following question in about 80 word. तो लॉन्ग है, एक करना है कोई, तो कोई एक तो ये है how does नानी पाल, नानी मानी पा, Nani Palkhivala underline the importance of forest for the survival of, of all sorts of life on earth. या फिर ये करो, what preparations did the narrator make for his round the world voyage. Last page है, लास्ट पेज पे देख लो, स्टैंजा दिया हुआ है और इसके नीचे प्रश्नों के उत्तर आपको देने हैं। स्टैंजा के नीचे प्रश्नों के उत्तर देने हैं। स्टैंजा क्या है? When did my childhood go, was it the time I realised that adults were not all they seem to be, they talked of love and preached of love but did not act so lovingly. ठीक है, uh, was that the day, was that the, तो ये स्टैंजा है। पहला प्रश्न है what is the poet's first shocking observation about grown ups. ठीक है, और दूसरा है what does the poet put, put on the top of human virtues, और what does the poet regret, कवि किसका पछतावा करता है। आप समझ रहे होंगे, आपने पढ़ी होगी ये पूरी कविता तो आपको समझ में आ रहा होगा। इसके बाद write the central idea of one of the following, किसी एक का सेंट्रल आइडिया लिखना है। सेंट्रल आइडिया में कौन कौन से विकल्प हैं, देखो चाइल्डहुड ये वाला है, the laburnum top, इसको तो याद ही कर लो, लेबर्नम टॉप हर पेपर में, हर एक सेट में, हर एक कोर्ट के पेपर में ये देखने को मिलता है क्लास 11th English में। इसके बाद है प्रश्न नंबर 11, question number 11, answer the following question in about 40 words, किसी, अ, 40 शब्दों में उत्तर देना है। How do, uh, mister Pearson and, uh, mister Pearson and Mrs mistress Fitzgerald come together, तो ये आपको बताना है। अथवा how did the narrator bring Ranga and Ratna face to face. अगला प्रश्न है यहाँ पर, which tribe did Aram and Murad belong to, what was their tribe known for, उनका कबीला किस लिए जाना जाता था और किस तरह से वो संबंधित थे, कौन से कबीले से, तो ये है आपका कोई चैप्टर होगा। How did the narrator discover the certain that the That the woollen table woollen table cloth, woollen होगा ये, वूलन होगा, वूलन टेबल क्लॉथ वाज हर्स। और क्वेश्चन नंबर बारह, answer any of the following question in about eighty word, तो लॉन्ग एक करना है। इसका पूरा ढंग से सॉल्यूशन आपको मिल जाएगा। कमेंट करो, कमेंट में बताओ कि पूरा सॉल्यूशन आपको चाहिए। साथ ही साथ इस ये पूरा पेपर का टेलीग्राम पर आपको मिल जाएगा, टेलीग्राम चैनल का लिंक डिस्क्रिप्शन में है, वहाँ पर ये आपको पूरा पेपर मिल जाएगा, आप अच्छे से सॉल्व कर लेना। सॉल्यूशन चाहिए तो कमेंट कर दो कि आपको इसका सॉल्यूशन चाहिए, तो कॉपी पेन पर पूरा सॉल्यूशन आपको इसका दिया जाएगा। Thanks for watching. आप, आप ये वीडियो कौन से शहर या कौन से गांव से देख रहे थे, अपने शहर या गांव का नाम ज़रूर लिखना। मिलते हैं अपने नेक्स्ट वीडियो में। Thanks for watching. उम्मीद करते हैं वीडियो आपको पसंद आई होगी। ये था हमारा क्लास 11th का इंग्लिश का ईयरली एग्जाम का पेपर। ईयरली अगर एग्जाम देने जा रहे हो तो एक बार इसको ज़रूर सॉल्व करना।